दोस्तो आईपिल 2023 के लिए के चर्चा भी से शुरूर हो गई है और आईपिल 2023 के लिए मिनी आॉक्षन होने वाला है ये मिनी आॉक्षन 16 दिसंबर को हो सकता है आपको बता दी कि मिनी आॉक्षन से पहले सभी टीम में अपने रिलेज और रिटेन खिलाड़ें के लिश्ट भ आखिर कौन है ये दो खिलाड़ी इस वीडियो में हम आप सभी लोगों को इसी बारे में बताएंगे दोस्तों हम जिन दो खिलाड़ी के बारे में आपको बताने जा रहे हैं उनमें सबसे पहले खिलाड़ी है आश्टेलिया के कैमरान गरीन आपको बता दी कि भारत इसे T20 में कैमरान गरीन ने मात्र उननाई से गेनों में भारत के खिला तूफानी अद्शा तक भी जड़ा था ऐसे में ये उमीद की जारी है कि ये खिलाड़ी आलाउं काबलियत के बादोलर और शांदार परदर्शन के दम पर आईपिल मिनी आॉक्शन में बड़ी रकम ह वासिल कर सकता है और सभी टिम में इस खिलाड़ी को खरीदने के लिए करोड़ों की बॉली लगाएंगी इसके लावा दोस्तों लिस्ट में दूसरे खिलाड़ी है बेनिश्टोक्स आपको बता दे कि बेनिश्टोक आईपिल के पिछले सीजन में नहीं खेले थे लेकिन आ खतरनाक आलाउंडर है और इनकी गिंती दुनिया के सबते खतरनाक आलाउंडर खिलाड़ियों में की जाती है ऐसे में बेनिश्टोक को मोटी रकम मिलना तो तैमाना जा रहा है तो दोस्तों ये दो वो खिलाड़ी है जिने इस बार आईपिल 2023 के मिनी आॉक्शन में करूड दूरुप्ये में खरीदा जा सकता है और इनकी बोली कमाई के मामले में सबी खिलाड़ियों को पीछे छोड़ सकती है तो दोस्तों आप हमें कमेंड में बताएं कि आपको क्या लगता है कि दोनों में से कौन सा खिलाड़ी ज्यादा महेंगा भी करेगा अपनी राए हमें नीचे बताई वीडियो अच्छे लगी होते हैं लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले